स्टेडियम बनाए कहा? रोहतक में। फैक्ट्री लगाई कहा? रोहतक में। विकास किसका किया? रोहतक का। और वोट मांगने के लिए थारा हूं, थारा हूं। मैं तो एक चीज पूछ लेता हूं, इतना मारा थारा करते हैं, HARYANA की बात करते हैं, ये तो मनोहर लाल जी ने भी कभी नोटिस नहीं किया होगा कि दोनों बाबू बेटों से HARYANA नहीं बोला जाता। सुन लियो वीडियो, आज भी कहते हरियाणे, जिन लोगों से HARYANA प्रदेश नहीं बोलता जा सकता वो के HARYANA के विकास की सोचेंगे। आज किसान की बात करते हैं, लोकसभा में एक बार बोलने का मौका मिला, वो तो स्वर्गीय सुषमा जी ने जवाब अच्छा दिया, दो फुट का आलू गा के आ गया था। आज हम जब प्रदेश की बात कर रहे हैं तो बुजुर्गों, युवा साथियों, ये बारी बारी कहते हैं स्टेयरिंग मेरे हाथ में है, स्टेयरिंग मेरे हाथ में है। राहुल गांधी ने, सोनिया गांधी ने स्टेयरिंग समेत गाड़ी आज रणदीप के हाथ में दे दी, दी नहीं दी, और वो भी गाड़ी लेके कड़े भाग गया बिहार और छोड़ गया दोनों को यहाँ आपके बीच में। और ये गारंटी है, वो छोटा मोटा स्टेयरिंग का कोई अभी भी हाथ लगा हुआ बचेगा, इस बरोदा में योगेश्वर को जिता दो, वो स्टेयरिंग और चाबी सब समेत पूरी गाड़ी सोनिया रणदीप के हाथ में दे देगी। मगर इसके लिए अगले सौ घंटे हमें मेहनत करनी पड़ेगी। बुजुर्गों, युवा साथियों, मैं तो यही प्रार्थना विनती आपसे करता हूं कि आप अपना भविष्य लिख रहे हो। आज चार साल राज में हिस्सेदारी अगर आप मजबूती के साथ डालोगे तो विकास किसका होगा? बरोदे का होगा। कांग्रेस का उम्मीदवार कहता है मेरी पहुंच भूपेंद्र हुड्डा तक है, दीपेंद्र हुड्डा तक है। बुजुर्ग युवा साथी है तो फिर अपनी पहुंच और सोच उसने दिखाने का काम कर दिया कि उसकी पहुंच कोई फिर दिल्ली चंडीगढ़ तक नहीं है। रोहतक का कौन सा है वो? गांधी पार्क, डी पार्क, उसकी पहुंच तो डी पार्क तक है। मगर हमारा उम्मीदवार अगर योगेश्वर की बात करें तो आज अगर राष्ट्रपति से कोई काम हो तो इसको कोई राष्ट्रपति भवन जाने से रोकेगा? प्रधानमंत्री से काम हो तो देश के लिए इतने गौरव प्राप्त करे हुए हैं कि प्रधानमंत्री के पास भी जाने से कोई नहीं रोके। और राज्य में हिस्सेदारी दे दोगे तो ये वादा मनोहर लाल जी और मेरा है, झंडी भी लगा कर देंगे, जिम्मेवारी भी लगा कर देंगे और बरोदा का विकास कराने की ताकत भी देने का काम करें।
मगर इसके लिए बड़ौदा वासियों को मेहनत करनी पड़ेगी। कोई रूसा हुआ है, कोई घर बैठा है, कोई कांग्रेस में बैठा है, और भाई कोई लोक दल में या वो ऑटो वाली पार्टी में वोट खराब कर रहा है, उसने भी समझाओ एक एक वोट की कीमत है और एक एक वोट जब तक योगेश्वर के पक्ष में तीन तारीख को गठबंधन को कमल का फूल दबाकर आप देने का काम नहीं करेंगे, जब तक प्रदेश के अंदर बड़ौदा की अलग पहचान आप नहीं बना पाएंगे। और इस युवा साथी को जिता दोगे तो ये गारंटी है, जैसे इसने विदेशों के अंदर देश का नाम रोशन करने का काम किया, तिरंगा अलग-अलग जमीन पर फहराने का काम किया है, जब आप इसको विधानसभा में भेजने का काम करोगे तो प्रदेश के अंदर बड़ौदे का नाम भी यूं ही रोशन करने का काम करेगा। मैं तो यही आग्रह अपील करने आपके बीच में आया था और उम्मीद करता हूं एक एक ग्रामवासी आज से मंडेगा, जुटेगा और योगेश्वर को एक नई ताकत देने का काम करेगा। आप सब आए, पुनः आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।